बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets. अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो मेरे आज हम बिल्कुल restaurant style chicken spaghetti chicken noodles बनाएंगे। ये बहुत ज़्यादा जूसी होंगी, ड्राई ड्राई सी हम नहीं बनाएंगे और इसमें भरपूर किस्म की हम खुशबू हैं जो वो लेके आएंगे और इसके ऐसे जूस होंगे कि एक दफ़ा इसकी बाइट लेने के बाद आप यकीन करें पूरी प्लेट जो है वो बिल्कुल साफ़ कर देंगे। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पानी अच्छे से गर्म करके हमने तकरीबन पौना पैक जो है ये स्पैगेटी का इसमें ऐड कर दिया और ये जैसे जैसे गर्म होती जाती है खुद ही मिक्स होती जाती है। आपने इनको तोड़ना नहीं है खुद से, ठीक है। ये देखिए जैसे जैसे नीचे से गर्म होगी ये नरम हो जाएंगी और ये इसमें मिक्स हो जाएंगी पानी में, ठीक है। इसको हम करते हैं साइड पे ताकि ये अच्छे से इसमें बॉयल हो सके। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम खूबसूरत सी एक कढ़ाई लेंगे और इसमें चार पाँच टेबल स्पून लेंगे कुकिंग ऑयल के और इसमें हम लेंगे वन टीस्पून लहसुन का पेस्ट। चलें जी, अब लो से फ्लेम पे लहसुन के पेस्ट को पकाएंगे, शानदार सी खुशबू आना शुरू हो जाएगी। तब इसके अंदर हम ऐड कर देंगे हाफ चिकन फिले, जिसको मैंने छोटे छोटे पीसेस में काट लिया था, ठीक है। बिल्कुल छोटे साइज़ के पीस होने चाहिए, बड़े आपने नहीं रखने। अब आपने फ्लेम को मीडियम करके अच्छे से इसको पकाना है दस मिनट। फिर इसके अंदर हम गाजर ऐड कर देंगे और ये कटिंग आप देख लें, इसी तरह की सभी वेजिटेबल्स की हम कटिंग करेंगे, ठीक है, जूलियन स्टाइल। और इसको थोड़ी देर पका लेंगे क्योंकि ये ज़रा हार्ड होती है। उसके बाद पाँच मिनट बाद हम इसमें बाकी वेजिटेबल्स जिसमें शिमला मिर्च है ये ऐड करेंगे। चलें जी, अगर ये सभी चीज़ें इकट्ठी कर देना तो आ, ये चीज़ें ना नरम हो जाती है बाकी सब्जियाँ, तो गाजरों को इसलिए स्टार्ट में थोड़ी देर पहले ऐड कर देते हैं। चलें जी, इसको भी हमने पका लिया है चार से पाँच मिनट। अब इसमें बंद गोभी ऐड कर देंगे। इनमें से कोई वेजिटेबल इन केस आपके पास ना भी हो तो कोई इतनी स्पेशल बात नहीं है, ठीक है। जो आपके पास हो आप वो ऐड कर लें, लेकिन ये बेसिक है तीन जो ऐड होते ही हैं इसमें, ठीक हो गया। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो हल्का सा हमने इनको सौटे कर लिया। अब हम इसमें ऐड करेंगे आ, कुछ मसाले, कुछ नहीं सिर्फ इसके अंदर दो मसाले ही जाते हैं, ठीक है। एक नमक डेढ़ टीस्पून काफ़ी होगा और एक काली मिर्च वन टीस्पून ऐड करेंगे, ठीक है। ये काली मिर्च फ्रेश रोस्ट करके फिर मैंने पीस के इसमें ऐड की है, इसकी खुशबू बहुत अच्छी लगती है। चलें जी, और इसमें ज़ीरा खुश धनिया कुछ नहीं जाएगा। दो टेबल स्पून सिरका ऐड करेंगे इसके अंदर हम और तीन टेबल स्पून भर कर चिली सॉस ऐड करेंगे। ये बहुत ही चटपटा सा फ्लेवर लेके आता है। केचप अलग से ऐड होगा, ये अलग चीज़ है, ठीक है। और यह है सोया सॉस, ये भी तीन से चार टेबल स्पून हम इसमें ऐड करेंगे। और अगली चीज़ है हमारे पास ऑस्टो सॉस, ये बहुत ही स्पेशल सा इसका एक फ्लेवर होता है, इसकी खुशबू, ठीक है। तीन टेबल स्पून हम इसमें ये ऐड कर देंगे। चलें जी, अब हम इसको पकाएंगे। खुशबू के लिए कुछ और भी चीज़ें आगे जाएंगी, फ़िलहाल इन चीज़ों को हाई फ्लेम के ऊपर पकाएंगे ताकि सब्जियां जो है वो हमारी नरम ना हो और ये अच्छे से थोड़ा सा गाढ़ापन आ जाए इन सॉसेस के अंदर, ठीक हो गया। तो यहाँ पे आपको इंशाल्लाह बहुत ही शानदार चाइनीज़ की खुशबू आना शुरू हो गई होगी क्योंकि सभी जो सॉस है हमने ऐड कर दिए हैं। चलें जी, अब हमने क्या करना है, अच्छा यहाँ पे आपने ना सब्जियों को नरम नहीं होने देना, ठीक है। झटपट आप इसको निकालने वाली बात करनी है।
तिल यहाँ पे ऐड करेंगे। एक्चुअली यहाँ पे तिल का जो तेल है ना वो यूज़ होता है, तो मेरे पास वो नहीं है, तो इसलिए मैं तिल ऐड कर रहा हूँ। ये भी बेहतरीन काम करते हैं इसके अंदर, ठीक है। अब हमने इसमें ऐड करना है केचप, ठीक है, रेगुलर जो आम केचप होता है ये हमने ऐड करना है एक छोटी प्याली। ये तकरीबन बन जाते हैं सात से आठ टेबल स्पून, ठीक है। ये आप कम ज़्यादा कर सकते हैं और इससे क्या होता है, बहुत ही शानदार एक स्वीट सा फ्लेवर आता है। लेकिन इसके बावजूद मैं आपको बता दूँ, चाइनीज़ Recipe में चीनी का इस्तेमाल होता है, ठीक है। एक से डेढ़ टीस्पून चीनी इसमें काफ़ी होगी, इससे एक स्वीटनेस ही आ जाती है। चलें जी, अब हमने इसको बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं करना, इसके जूसेस जो है हमने इसको ऐसे ही रखना है, ठीक है। हल्का सा जस्ट हमने इसको पकाया था। ये जो स्पैगेटीज नूडल्स ये हमने बॉयल की थी, ये हमने इसमें ऐड कर देनी है और उसके बाद आपने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। देखें, जब आपने मिक्स करना है ना, उसके बाद आपने इसके आ, काली मिर्च का और नमक का फ्लेवर जो है वो चेक कर लेना है, क्योंकि खाली मसाले के अंदर जो हमने बनाया था ना, वहाँ पे नमक और काली मिर्च आपको ज़्यादा फील होती होगी, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसको दो चम्मच की मदद से अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं। आपको अगर नमक या काली मिर्च कम लगे तो आप ऐड कर सकते हैं। अगर आपको इसमें स्पाइस कम लगे, जैसे हमने सॉसेज ऐड किए तो वो भी आप ऐड कर सकते हैं। एंड पे इसमें हम ऐड कर देंगे ग्रीन अनियन, बहुत अच्छा लगता है, शानदार क्रंच और खुशबू आती है। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें नहीं थी और बढ़ते जो दूसरे मतलब में शानदार Restaurant Style Chicken Spaghetti तैयार है। दुआ में याद रखिए, वीडियो को लाइक कीजिए, जान सारी को इजाज़त दीजिए, अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।